आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि number of solution of this equation और इंटरवल कौन सा है, जीरो से लेकर फोर पाई तक है। ठीक है, तो देखो ये मॉड है यहाँ पर, ठीक है, तो मॉड प्लस से खुल सकता है, माइनस से खुल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर मतलब दो इक्वेशन बनेंगे। पहला इक्वेशन sin x और प्लस में कॉस एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो होगा। कब? जब मेरा कॉस एक्स ये ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा। और दूसरा इक्वेशन क्या बनेगा, sin x माइनस में कॉस एक्स और इज इक्वल टू जीरो, कब? जब मेरा cos x less than और इक्वल टू जीरो होगा। ठीक है, ये दो हो गया। और मेरा x जो होना चाहिए इंटरवल जीरो से लेकर फोर पाई तक होना चाहिए। ठीक है, तो चलो अब अपने फर्स्ट वाले को चलता हूँ मैं, इसको फर्स्ट मान रहा हूँ, इसको सेकंड मान रहा हूँ। ठीक है, तो फर्स्ट वाले को लेकर चल रहा हूँ। तो देखो फर्स्ट वाले में क्या है, sin x प्लस में cos x is equal to zero, तो कॉस एक्स को उधर भेज दूंगा तो माइनस में कॉस एक्स हो जाएगा, और इस कॉस एक्स को इधर लेके डिवाइड कर दूंगा इधर, तो ये हो जाएगा sin x डिवाइडेड बाई कितना, cos x is equal to कितना, माइनस वन। ठीक है, ये अपना फर्स्ट वाला कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो ये साइन बाई कॉस क्या होता है, टेन होता है, तो tan x is equal to कितना हो गया, माइनस वन। और टेन की वैल्यू माइनस वन कब होती है, टेन माइनस में पाई बाई फोर पर होती है। ठीक है, तो यहाँ से देखो हमको पता है कि भाई अगर मेरा tan theta is equal to tan theta is equal to tan alpha होता है, ठीक है, तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू हम लिख सकते हैं कि एन पाई और प्लस में अल्फा। ठीक है, लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखो अल्फा की वैल्यू कितनी है, माइनस में पाई बाई फोर, तो थीटा मतलब एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी एन पाई और अल्फा की वैल्यू माइनस में पाई बाई फोर, तो एन पाई माइनस में पाई बाई फोर। ठीक है, ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी। और यहाँ से कौन कौन सी वैल्यू एक्सेप्टेबल है, जहाँ पर हमारा कॉस एक्स जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। ठीक है, तो हम क्या करते हैं ना कि कॉस एक्स का ग्राफ बनाते हैं सबसे पहले। ठीक है, चलो तो कॉस एक्स का ग्राफ जीरो से लेकर फोर पाई के बीच में हम बना देते हैं। ठीक है, चलो तो ये अपना एक्सिस हो गया। ठीक, और यहाँ पर ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा, कॉस एक्स का ग्राफ ऐसे जाएगा और ऐसे रहेगा, ऐसे चलता रहेगा। ठीक है, ऐसे अपना कॉस एक्स का ग्राफ चलता रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर होगा मेरा कितना, यहाँ पर होगा मेरा पाई होगा। ठीक है, और यहाँ पर होगा मेरा टू पाई, यहाँ पर होगा मेरा कितना, थ्री पाई होगा। ठीक है, फोर पाई तक जाना है हमको, चलो इसको और एक्सटेंड कर देते हैं, तो यहाँ तक हो जाएगा मेरा क्या, फोर पाई। ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पर मुझे चाहिए कॉस एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, मतलब पॉजिटिव वैल्यू चाहिए, तो मतलब ये वाला एक्सेप्टेबल हो सकता है इंटरवल, ये वाला और ये वाला इंटरवल एक्सेप्टेबल होगा। ठीक है, अब यहाँ पर कितनी वैल्यू है, यहाँ पर अपनी पाई बाई टू है। ठीक है।
और यहाँ पर कितनी है, यहाँ पर है थ्री पाई बाई टू, और यहाँ पर कितनी है अपनी, यह है अपनी फाइव पाई बाई टू है, ठीक है। और यहाँ पर कितना है, यहाँ पर है मेरा सेवन पाई बाई टू, ठीक है। तो इंटरवल मेरा जीरो से लेकर पाई बाई टू तक होना चाहिए, थ्री पाई बाई टू से लेकर फाइव पाई बाई टू तक होना चाहिए, और सेवन पाई बाई टू से लेकर फोर पाई तक होना चाहिए, और एक्स की वैल्यू ऐसी होनी चाहिए तभी जाके ये एक्सेप्टेबल होगा, ठीक है। चलो, तो एन की वैल्यू यहाँ पर क्या होती है, एक इंटीजर होती है, ठीक है। तो एन की वैल्यू हम रख देते हैं। देखो एन की वैल्यू नेगेटिव तो रख नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर इंटरवल में लाई नहीं करेगा, जीरो से पाई बाई फोर तक ही लाई करना चाहिए, ठीक है। तो एन की वैल्यू अगर मैं वन रख देता हूँ तो देखो क्या आएगा, एन की वैल्यू अगर मैं वन रखता हूँ, ठीक है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पर देखो पाई माइनस में पाई बाई फोर आएगा, ठीक है। तो पाई माइनस में पाई बाई फोर, इसका मतलब इधर कहीं आएगा, ठीक है, समझ रहे। तो ये ये कितना होता है, देखो ये होता है थ्री पाई बाई फोर के equal, three pi by four आएगा इधर कहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कॉस एक्स, कॉस की वैल्यू तो नेगेटिव है ना, मतलब ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक। तो देखो अब एन की वैल्यू अगर मैं टू रखूंगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू पाई माइनस में कितना पाई बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। तो टू पाई माइनस में पाई बाई फोर इधर कहीं आएगा, ठीक है। और यहाँ पर कॉस कितना है अपना, पॉजिटिव है, ठीक है। तो कॉस पॉजिटिव है, इसका मतलब ये वैल्यू क्या होगी, एक्सेप्टेबल होगी। और ये वैल्यू कितनी आएगी, देखो फोर इंटू में टू कितना होता है एट, एट माइनस में पाई कितना होता है सेवन, तो सेवन पाई बाई फोर, ठीक है। तो ये वैल्यू एक्सेप्टेबल होगी। चलो एन की वैल्यू अगर मैं थ्री रखता हूँ तो कितना आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री पाई माइनस में कितना पाई बाई फोर, ठीक है। तो थ्री पाई माइनस में पाई बाई फोर इधर कहीं आएगा, और यहाँ पर कॉस क्या है, नेगेटिव है, मतलब ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है। चलो अब एन की वैल्यू क्या रखते हैं, फोर रखते हैं, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर पाई और माइनस में कितना पाई बाई फोर, ठीक है। तो फोर पाई माइनस में पाई बाई फोर, इसका मतलब कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है। और यहाँ पर अपना कॉस क्या है, पॉजिटिव है, हमको चाहिए भी क्या, पॉजिटिव, ठीक है। तो इसका मतलब ये एक्सेप्टेबल होगा। तो ये कितना आएगा, सिक्सटीन माइनस में वन कितना, फिफ्टीन होगा, फिफ्टीन पाई बाई फोर। तो एन की वैल्यू फोर पर ये अपना एक्सेप्टेबल होगा। एन की वैल्यू अगर मैं फाइव रखता हूँ तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव पाई माइनस में कितना पाई बाई फोर, ठीक है। और ये जो होगा ना, ये होगा ग्रेटर देन फोर पाई होगा, ठीक है। तो ग्रेटर देन फोर पाई है, इसका मतलब ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा क्योंकि हमारा इंटरवल सिर्फ फोर पाई तक है, ठीक है। तो मतलब ये एक्सेप्टेबल नहीं है और इसके बड़ी वैल्यू तो रख ही नहीं सकते। इसका मतलब यहाँ से ये टू वैल्यूज हमको मिल गई हैं, ठीक है, टू आंसर मिल गए हैं। अब मैं सेकंड वाला करता हूँ, तो सेकंड वाले में क्या है मेरा, sin x माइनस में कितना cos x is equal to zero है। जब मेरा कॉस एक्स जो क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए, मतलब लेस देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो इस केस में sin x is equal to, इसको मैं इधर भेज दिया तो कॉस एक्स हो जाएगा, और कॉस एक्स से डिवाइड कर दिया तो ये हो जाएगा अपना टेन एक्स।
Tan x is equal to one और टेन वन कब होता है? टेन पाई बाई फोर पर होता है, ठीक है। चलो टेन पाई बाई फोर पर हो गया। अब देखो हमको पहले से पता है कि tan theta is equal to tan alpha है, तो थीटा की वैल्यू कितनी होती है? एन पाई प्लस में अल्फा। तो यहाँ पर x is equal to कितना हो जाएगा? एन पाई और प्लस में अल्फा की वैल्यू कितनी है अपनी? पाई बाई फोर है, ठीक है। चलो यहाँ पर एन क्या है अपना? इंटीजर है। चलो तो एन की वैल्यू वन रखते हैं, ठीक है। नेगेटिव रख नहीं सकते क्योंकि एक्स की वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी और नेगेटिव चाहिए नहीं हमको, जीरो से फोर पाई तक चाहिए। तो एन की वैल्यू वन रखने पर एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? यहाँ पर आ जाएगा पाई प्लस में कितना? पाई बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो पाई प्लस में पाई बाई फोर आएगा किधर? देखो पाई प्लस में पाई बाई फोर इधर आएगा, ठीक है, इधर कहीं आएगा। और यहाँ पर कॉस अपना क्या है? नेगेटिव है और हमको चाहिए भी नेगेटिव, ठीक है। इसका मतलब ये एक्सेप्टेबल होगा। इसका मतलब ये कितना होगा? फाइव पाई बाई फोर होगा और ये एक्सेप्टेबल होगा। चलो एन की वैल्यू टू रखेंगे तो कितना आएगा? एक्स की वैल्यू हो जाएगी टू पाई और प्लस में कितना? पाई बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो टू पाई प्लस में पाई बाई फोर आएगा किधर? टू पाई प्लस में पाई बाई फोर इधर कहीं आएगा। अपना यहाँ पर कॉस क्या है? पॉजिटिव है, तो कॉस पॉजिटिव तो हमको चाहिए नहीं, कॉस नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है। चलो तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। एन की वैल्यू अगर मैं थ्री रखूंगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? थ्री पाई प्लस में कितना? पाई बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। चलो तो देखो थ्री पाई प्लस में पाई बाई फोर आएगा किधर? थ्री पाई प्लस में पाई बाई फोर इधर कहीं आएगा और यहाँ पर कॉस क्या है? नेगेटिव है, इसका मतलब एक्सेप्टेबल है। तो यहाँ हो जाएगा कितना? देखो चाहते हैं बारह और प्लस वन कितना हो जाएगा? Thirteen, thirteen pi by four, ठीक है। तो ये वैल्यू एक्सेप्टेबल होगी। एन की वैल्यू अगर मैं फोर रखूंगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? फोर पाई प्लस में कितनी? पाई बाई फोर। ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, क्यों? क्योंकि देखो ये फोर पाई से ज़्यादा हो गया, हमें इंटरवल चाहिए सिर्फ फोर पाई तक। तो यहाँ से भी दो आंसर आ गया और पिछले वाले से भी दो आंसर आया ही था, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा? Seven pi by four, fifteen pi by four. चलो लिख देता हूँ मैं, सेवन पाई बाई फोर और फिफ्टीन पाई बाई फोर और यहाँ से देखो थर्टीन पाई बाई फोर और five pi by five pi by four, ठीक है। तो ये चारों हमारा x की वैल्यू क्या होगी? आंसर होगी, ठीक है। और हमसे पूछा क्या है? नंबर ऑफ सोल्यूशन, तो कितने सोल्यूशन है? चार ना, तो हमारा आंसर क्या होगा? फोर होगा। ये हमारा आंसर। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।